नमस्कार किसान सात्यू स्वागते आप सभी का मंडी बाजार बाव अपडेट यूटूब चेनल पर आज इस वीडियो में लसुन तेजी मंदी रिपोर्ट के बारे में जानेंगे क्या होगा जून जुलाई में लसुन का बाव कितनी तेजी की संभावनाय बन रही है किसान म अब पिलाल जो उटी के लसुन का बाव अमें देखने को मिल रहा है वो 4000 रुपे से लेकर 12000 रुपे प्रतिक्योंटल तक देखने को मिल रहा है तता देशी लसुन का बाव 1000 रुपे से लेकर 10,000 रुपे प्रतिक्योंटल तक भी देखने को मिला है किसान सात्यों आप सभी को पता है लसुन का सबसे अधिक उत्पादन चीन के द्वारा किया जाता है चीन अन्य देशों में भी लसुन की सप्लाई करता है परंतु इस साल चीन में भी लसुन का उत्पादन कापी कम देखने को मिल रहा है और लसुन की क्वालेटी भी कापी खराब देखने को मिल रही एसे में अन्य देश बारत की तरप रुक कर रहे हैं हाला कि इस वर्ष बारत में भी लसुन का उत्पादन पिछले वर्ष की तुलना में कम देखने को मिलाए और बेमोसम बारिस के कारण लसुन की वेराइटी भी कापी खराब हुई है सभी तत्यों को दियान में रखकर ये अन्माल लगाया जा रहा है कि लसुन के बाव में आगे तेजी की पूरी-पूरी संभावनाए बन रही है देशी लसुन का बाव आपको जून जुलाए में यानि कि दोजार रुपे से लेकर बाराज जार रुपे प्रतिकरंटल तक देखने को मिल सकता है ये ते किसान सात्यू एक छोटी सी जानकारी अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हूँ तो चेनल को सस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें मिलते हैं पिनेश्ट वीडियो में जे जवान जे किसान जे हिंद बंदे मात्रम